पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे यह बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजिन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोड़ पती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजिन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टक्राने निकल पड़ा इसी रहसे पर देखिए टेली सीरीज का ये एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मन्जिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका की राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लान बना चुके थी राष्टपती पोतिन और पुश की शिखर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरिकी राष्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राष्टपती बुश के लिए पोतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राष्टपती बुश और पोतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसला ही शुरू हो गया राष्टपती पोतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इसे पोतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमू नमाना जिसकी शुरॉआध सेंट पीटर्थबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोवियत खोफिय एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पोतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेयर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसिले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहाज पर तैरता हुआ रेस्टोरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टोरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के तदकालीन राश्टपती जाक शिराक को ब्रिगोजन के तैरते रिस्टोरिंट में डिनर के लिए लेकर गए प्रिगोजन की घथारी के बाद राश्रपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश़ दिया उन्होंने वागनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वागनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वैगनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वैगनर गुरूप के लड़ाके अपने दुस्साहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिये हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वागनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर ज़रा गौर कीची प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी पता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बात तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हत्यार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप ने पूरी दुनिया को पता दिया कि वो पोतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए हैं अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरी इलाके में वैगनार ग्रुप को शरन दी गई हैं वहां से चेर्नोबिल की दूरी लगभग 400 किलूमीटर है चेर्नोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तैय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन पिछले हफ़ते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्वपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रिगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं किया प्रिगोजन पुतिन के लिए भसमा सुरब बन गया या फिर प्रिगोजन रूस की सत्दा पर पुतिन की मद्बूत पकड बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जर्य पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रों का सच छलावा दाइलीजुरी बॉन्ड रूस की राजनीती में लातिमिर पोतिन के तब तबे को चुनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवालेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवालेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लेहाजा नवालेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे चार बहीने बाद 27 अप्रेल 2017 बारनौल अल्ताइक रूस मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनौल शेहर में एलेक्सी नवालेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तब ही एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियंट ग्रीन दाए था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जक्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाएंख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राष्टपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गये लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क साइबेरिया रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत ना सुप थी ओम्स्क शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मुनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवालेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रो पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बन गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बन लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार ग्रुप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की ओर कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का ऐलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रूस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रूस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रूस्तोव के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मौसको की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टबर्दी पुतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पुतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पुतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पुतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूप्स वैगनार गुरुप के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुरुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी प्रिगोजिन को थेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई कि प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती चला दिक इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है? क्या और कैसे काम करता है? और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनार ग्रुप नाम से कोई कंपनी रजिस्टर्ड नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनार ग्रुप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया ऐसमें सवाल है कि वागनार ग्रुप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दाहीडन रूट्स बीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन यूक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस यूनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इंसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की 9 सेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान चहपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बल्कि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीएमसी यानि प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था। रूस ने तब इस बाद से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीएमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है। पीएमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उत्योकपती येवगनी प्रिगोजिन ने की है। ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे। फिलहाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिए जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी। सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी। रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं। लेकिन लाता किया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए। और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया। अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ। सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे। साफ था कि सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं। इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ। उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब ISIS का गड़ था और ISIS के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था। उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए। अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए। लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया। क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पीमसी के लडाके थे जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पीमसी से उसका कोई लेना देना नहीं है अमेरिका में तब वैगनार पीमसी पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन अमेरिका की आँख की किरकिरी बन चुका था, अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पीमसी के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा, तो प्रिगोजिन की कंपनी Concord Management and Consultancy ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इंकार कर दिय सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरकी न्यूस वेबसाइट सीनन ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार पीमसी के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीएमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेज सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीएमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगेनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी, उन पर पाबंदी लग चुकी थी। प्रिगोजिन की ये नई कंपनी, एवरोपॉलिस भी, 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनीों की लिस्ट में आ गए। जुलाई 2022, सेन पीटर्सबर्ग जेल, रूस। युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थे। इस दोरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी। टॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार गृप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था। पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आए। आई स्टोरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेंट पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार गुरुप में भरती होने की पेशकश की है ये पहली बार था जब प्रिगोजिन ने इस खबर का खंडन नहीं किया दुनिया में सबसे ज़ादा हतियार बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पेमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरुरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वागनर गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दा घोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में सबर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई दोहजार अठारा वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बंचुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबियाई ने गिरफ़तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबियाई के पास पुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरतार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्सजंडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इनकार करती रही मारिया पोतिना ने ट्रायल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बुतिना के ट्रायल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वाभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी मदद मुहया नहीं कराए अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूता वास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुआ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पुतिन की टीम के प्रभावशाली सर्दस्य ने मारिया के मदद की थी मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीज चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवगेनी प्रिगोजिन का मारिया बोतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन बास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते, वहां प्रिगोश्जिन को आगे किया जाता है मारिया बुदिना की मदद के लिए प्रिगोश्जिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भेजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंट्रल अफरीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा ब्लड ऑन ट्रेट 25 अक्टूबर 2016 बांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना 2013 में ही पस्थ हो गई थी सुरक्षा की जिम्यदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माल ली Central African Republic से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज Central African Republic की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 पांगी Central African Republic में वैगनार की मौजूदकी के खबर पहली बार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने Central African Republic में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लगभग 1000 फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि Central African Republic ने M Finance LLC Security Service नाम की रूसी कम्पनी को दिया है सेंट पीटर्सबर्ग में रेजिस्टर्ड इस कम्पनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कम्पनी खनन का काम करती है इस खुलासे के बाद लोगों को समझ में आया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लड़ाके जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफ्रीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वजय भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने Central African Republic की सबसे बड़ी हीरा कम्प 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सुडान ग्रेह युद्ध में जुलस रहे सुडान के ततकालीन ताना शाह ओमर अलबशीर ने रूस के राश्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सेना सुडान पहुंची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व ख कोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सुडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांसफर कर दिया गया है जल्दी सुडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सुडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सुडान की सेना के साथ मिलकर वशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप की नजर सुडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सुडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल 2023 खार्तूम सुडान सुडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सुडान की पैरा मिलिटरी फोर्स रस यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस पार भी असल खिलाडी प्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और आरेसिफ का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेब रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाब आरेसिफ के असंतोष को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां आरेसिफ के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कंपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जवीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजए ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक ड़ेंगे तो उनके हर अक्षन की जवाबते ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कही भी कटगरे में नहीं खड़ा किया जा सकता। पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजिन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोड़ पती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजिन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहसे पर देखिए टेली सीरीज का ये एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मन्जिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका की राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लान बना चुके थी राष्टपती पोतिन और पुश की शिखर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरिकी राष्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राष्टपती पुश के लिए पोतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राष्टपती पुश और पुटिन को खाना परोसने के लिए रेस्टरान का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसला ही शुरू हो गया राष्टपती पुटिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टरान का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुटिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमून अमाना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिय एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पोतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के बास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंद पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहाज पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टरेंट में डिनर के लिए लेकर गए प्रिगोजिन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी देकर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकष ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वागनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वागनर गुरूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखे हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर 25 मार्च 2023 क्रेमलिन मॉस्को रूस युकरेन वार के 13 महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन वेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युकरेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रुप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑग जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे हमारे पास गोला बारुप सत्तर प्रतिशत कम शोईगू 11 से 9 गोला बारुप कहा है रूस के लोगों की नजर में उस वग प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने भाखमत को युकरेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुपी हैरान करने वाली थी ये रहस्य आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार गुरुप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार गुरुप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर कीची 17 जून 2013 प्रेमलिन बॉसको रूस परमाडू हत्यारों के पहले के बेलारूस पहुँच गई है रूस के परमाडू हत्यारों के बेलारूस पहुँचने के ऐलान के ठीग एक हफ़ते बाद वैगनार क्रूप के चीज प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी पता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे पुतिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफ़ते पहले रूस के परमाडू हत्यार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार क्रूप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पुतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा? ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गुरूप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गुरूप को शरन दी गई है वहां से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुनंदन पिछले हफ़ते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रीगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रीगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रीगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जर्ये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रीगोजन असल में क्या है इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रीगोजन के विद्रो का सच चलावा दाइलीजुरी बॉन्ड लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लहाजा नवालेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे चार बहीने बाद 27 अप्रेल 2017 बार्नॉल अल्टाइक रूस मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बार्नॉल शेहर में एलेक्सी नवालेनी उस दिन सुबह अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तब ही एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियंट ग्रीन डाइ था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जक्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाइं आख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थगों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसको के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राष्टपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क साइबेरिया रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नाजुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मुनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खुन की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में हैं और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवालेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी है कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रो पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बंद गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बंद लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार ग्रुप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की ओर कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रुश्तौव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रूस्तौव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपर्दी पोतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोस्जिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुर्प के मुखिया प्रिगोस्जिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2023 क्रेमलिन मॉस्को रूप्स वैगनार गुर्प के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुर्प के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी पुरिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूटनीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्वीकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दाहीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन यूक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस यूनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभी इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौसेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंकी वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बात से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सैन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेटिनिन करनल दिमित्री उत्किन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उत्योगपती येवगेनी प्रिगोजिन ने की है ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे फिल्हाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिये जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था कि सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ साथ फर्वरी 2018 दायर उजोर उत्तरी सीरिया उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब IIS-IS का गड़ था और IIS-IS के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला ज़ाड लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार PMC के लड़ाके थे कि उसने 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की प्रिगोजिन अमेरिका की आँख की किरकरी बन चुका था अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पीमसी के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगोजिन की कंपनी कॉनकॉड मैनेजमेंट एंड कंसल्टेंसी ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इनकार कर दिया सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरकी न्यूस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगेनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी, उन पर पाबंदी लग चुकी थी। प्रिगोजिन की ये नई कंपनी, एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गई। जुलाई 2020, सेन पीटर्सबर्ग जेल, रूस। युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थे। इस दोरान युक्रेन में वैगनार PMC के लड़ाकों की मौजूत्की की खबरें लगातार आ रही थी। डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था। पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई। आई स्टोरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेंट पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार गुरुप में भरती होने की पेशकश की है ये पहली बार था जब प्रिगोजिन ने इस खबर का खंडन नहीं किया दुनिया में सबसे ज़ादा हतियार बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरुरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वागनर गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दा घोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रेपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी बंद्रह जुलाई दोहजार अठारा वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबियाई ने गिरफ़तार कर लिया मारिया पर आरोब लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोब को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन FBI के पास पुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरतार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्सेंडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इनकार करती रही मारिया पोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया पोतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवईये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वाभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी मदद मुहया नहीं कराए अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथ हो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुए मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते बुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पूतिन की तीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवकेनी प्रिगोजिन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मारिया बुदिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भीजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंटरल अफ्रीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा ब्लड ऑन ट्रेड 25 अक्टूबर 2016 पांगी सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही कुटों की बंदू के गरज रही थी सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक की सेना 2013 में ही पस्त हो गई थी सुरक्षा की जिम्मिदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सम्हाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माल ली Central African Republic से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज Central African Republic की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 पांगी Central African Republic में वैगनार की मौजूदकी के खबर पहली बार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के होफिय एजेंसी ने Central African Republic में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लगभग 1000 फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि Central African Republic ने M Finance LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट पीटर्सबर्ग में रेजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लड़ाके जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफरीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने Central African Republic की सबसे बड़ी हीरा कमपनी टायम विले पर बोरी तरह कबजा कर लिया वैगनार ग्रुप का अफरीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वाद सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रेह युद्व में जुलस रहे सूडान के तदकालीन तानाशा ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सेना सूडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल दोहजार तेइस खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल बॉर छड़ गई वहाँ सेना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स रस यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाडी ब्रिगोजिन का वैगनार ग्रोफी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और RSF का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाब RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वज़े ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक लड़ेंगे तो उनके हर आक्शन की जवाबते ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कही भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोड़ी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का ये एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 21 मई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मंजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लैन बना चुके थे राश्टपती पुटिन और बुश की शिखर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर संट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पुटिनने अमेरिकी राश्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इसे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमूना माना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टोरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टोरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के तद्कालीन राश्टपती जैक शिराक को प्रिगोजन के तैरते रेस्टोरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉन्ट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलारूस में ही प्रिगोजन के वैगनर ग्रूप का कैम्प है जहां राश्च्रपति पुतिन रूस के परमाणू हत्यारों की तैनाती कर चुके हैं वैगनर गूर्प की लड़ाके अपने दुस्थाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर 25 मार्च 2023 क्रेमलिन मॉस्को रूस युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलरूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दौरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रुप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रुप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रुप के फाइटर्स के हथियार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर कीचिए प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बात तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हथियार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार गृप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पोतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हथियार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हथियार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गृप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गृप को शरन दी गई है वहाँ से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तए है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुनंदन पिछले हफते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रीगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रीगोजन पुतिन के लिए भसमासूर बन गया या फिर प्रीगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजिन असल में क्या है इन्ही सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजिन के विद्रो का सच छलावा दैलीजुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के दब दबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और बदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राश्ट्रपती पत के उम्मीद्वार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राश्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विड ब्रिलियंट ग्रीन दाय था जिसे रूस में जैलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जख्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जैलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोश्नी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राश्ट्रपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राश्ट्रपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नासुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मोनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवालेनी के साथ जो सलूक हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी है कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रोप पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बंद गारियों में वैगनार गृप के हत्यार बंद लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार गृप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की और कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का एलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रोस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रोस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्णिंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौ साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपती पोतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार ग्रुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस वैगनार ग्रुप के लड़ाके अपनी पुरानी पोजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार ग्रुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजनसी प्रिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि प्रिगोजिन को पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे परदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद्ध के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर है हैरत यह कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दा हीडन रूट्स बीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस युनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौसेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बाद से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सैन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेफटिनिन करनल दिमित्री उतकिन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उत्योकपती येवगनी प्रिगोजिन ने की है ग्रूप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे फिल्हाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिए जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था कि सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ उत्तरी सीरिया का ये इलागा तब आईस आईस का गड़ था और आईस आईस के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पीमसी के लडाके थे जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पीमसी से उसका कोई लेना देना नहीं है अमेरिका में तब वैगनार पीमसी पर पाबंती लग चुकी थी प्रिगोजिन अमेरिका की आँख की किरकरी बन चुका था। अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वागनार पीमसी के लडाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगोजिन की कंपनी Concorde Management & Consultancy ने वागनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इनकार कर दिया। सीरिया में बारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरिकी न्यूस वेबसाइट सीनन ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार पीमसी के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरो पॉलिस है जी हां एवरो पॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगेनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कम्पनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कम्पनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गई जुलाई 2025 सेंट पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थे इस दौरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाँच सेनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वैगनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरूरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए कोस्ट ब्रिगेट ट्रम से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हत्यार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई दोहजार अठारा वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबी आई ने गिरफ्तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबियाई के पास पखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरतार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्सेंडर तॉर्षिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बोतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी म मदद मुहया नहीं कराएं अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हूँ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेज के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पूतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेज भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवगेनी प्रिगोजिन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पुतिन की परचाई है वो पुतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पुतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मार्या बुतिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यहीं मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भेजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंट्रल अफरीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधमके रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा ब्लड ओन ट्रेट 25 अक्टूबर 2016 पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक खंडहर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना 2013 में ही पस्त हो गई थी सुरक्षा की जिम्मेदारी फ्रांस और येरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माली सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 बांगी सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक में वैगनार की मौजूद्गी के खबर पहली पार दुनिया के सामने आए सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक ने M. Finance, LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट्र पीटर्स बर्ग में रिजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लड़ा के जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफ्रीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सबसे बड़ी हीरा कमपनी टायम विले पर बोरी तरह कबजा कर लिया वैगनार ग्रुप का अफ्रीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वाद सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रह युद्ध में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलपशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सिना सूडान पहुची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीज़ पर ले ही रखा था अप्रेल 2023 खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबों गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सीना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स आरेसेफ यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाड़ी ब्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और RSF का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाफ RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपबलिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगणार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजह ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक ड़लेंगे, तो उनके हर एक्षन की जवाबते ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगणार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कहीं भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवियत रूस के दौर में प्रिगोजिन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजिन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 21 माई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मनजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लैन बना चुके थे राष्ट पती पोतिन और बुश की शिकर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर सैंट पीटर्स बर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरिकी राष्ट पती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और पुरिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमून अमाना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोवियत खोफिया एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेयर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी, कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का ज़रिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के बास जाना पड़ा, दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुय प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजन के तैरते रेस्टोरेंट में टिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजन की गद्दारी के बाद राश्रपति पुतिन ने उसे माफी देकर बेलारूस भेज़ दिया उन्होंने वागनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वागनर ग्रूप ने ये पेशकष ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वागनर ग्रूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वागनर ग्रूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर 25 मार्च 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस युक्रेन वार के 13 महीने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन वेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्त प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर कीचिए प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बात तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हत्यार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप ने पूरी दुनिया को पता दिया कि वो पोतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार भेजोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश वड़े हुए है अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गुरुप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गुरुप को शरन दी गई है वहां से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन पिछले हफते रूस में एक सर्शस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्वपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले के विगनी प्रिगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं, क्या प्रिगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रिगोजन रूस की सत्धा पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा महरा है जिसके जर्यें पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजिन असल में क्या है? इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजिन के विद्रो का सच चलावा दाइली जुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के दब दबे को चुनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवालेनी खुल कर सामने आ चुके थे नवालेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लेहाजा नवालेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्टपती पत के उम्मीदवार होंगे चार बहीने बाद 27 अप्रेल 2017 बारनौल अल्टाई रूस मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनौल शेहर में एलेक्सी नवालेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्टपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियंट ग्रीन दाई था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जक्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राश्ट्रपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ पाए नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राश्ट्रपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क साइबेरिया रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नासुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मुनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्थ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया के नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नाममकिन है नवालेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिन्दगी मौद से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के 3 बजे पूरे रूस में यही शब्द गूजा था जब लोगों ने मौस्को से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बन गारियों में वैगनार गृप के हत्यार बन लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार गृप के फाइटर जंग के मैदान से मौस्को की ओर कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का ऐलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रूस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रूस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रूस्तोव के बाद वैगनार गृप के फाइटर्स मौस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्णिंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टबदी पुतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पुतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पुतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पुतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस वैगनार गुरुप के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लोट चुके थे लेकिन वैगनार गुरुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी प्रिगोजिन को ठिकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि प्रिगोजिन को पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वैगनार ग्रुप नाम से कोई कंपनी रजिस्टर्ड नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वैगनार ग्रुप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया ऐसमें सवाल है कि वैगनार ग्रुप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दाहीडन रूट्स बीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में घुसे हैं वो रूस की सेना की किस युनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इंसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौ सेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बात से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलक सैन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेटिनिन करनल दिमित्री उत्किन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उत्योकपती येवगनी प्रिगोजिन ने की है ग्रूप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक बहिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे है लेकिन लाता किया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था इस सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग रड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब आईएस आईएस का गड़ था और आईएस आईएस के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला ज़ाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पीमसी के लडाके थे जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पीमसी से उसका कोई लेना देना नहीं है अमेरिका में तब वैगनार पीमसी पर पाबंती लग चुकी थी वैगनार PMC के मालिक प्रिगुजिन पर आरोब था कि उसने 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की प्रिगुजिन अमेरिका की आँख की किरकिरी बन चुका था अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार PMC के लडाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगुजिन की कंपनी Concord Management and Consultancy ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इंकार कर दिया सीरिया में मारे गए रूसी लडाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुक थी अमेरिकी निउस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गदार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गए जुलाई 2022 सेन पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थी इस दौरान युक्रेन में वैगनार पीएमसी के लडाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्च्रपती पुतिन को वागनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरूरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पु 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीद्वार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जोड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हत्यार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई 2018 वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबी आई ने गिरफ़तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबी आई के पास पुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरतार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्सेंडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुआत में जासू सी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया पोतिना ने ट्रायल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया पोतिना के ट्रायल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वाभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी मदद मुहया नहीं कराए अमेरिया में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुआ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेज के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पोतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेज भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीज चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ जुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवगनी प्रिगोजन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन बास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बेना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प् इसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भेजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूक्रेन युद्ध के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजन बीते नौ साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंटरल अफ्रीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा बलड आउन ट्रेट 25 अक्टूबर 2016 पांगी सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक खंडहर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक की सेना 2013 में ही पस्त हो गई थी सुरक्षा की जिम्मिदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार मान ली Central African Republic से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज Central African Republic की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जन्वरी 2018 पांगी Central African Republic में वैगनार की मौजूद्की के खबर पहली बार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने Central African Republic में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि Central African Republic ने M Finance LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट पीटर्सबर्ग में रेजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लड़ा के जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफरीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने Central African Republic की सबसे बड़ी हीरा कमपनी दायम विले पर बोरी तरह कबजा कर लिया वैगनार ग्रुप का अफरीकी महादवीप में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वार सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रेह युद्व में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सेना सूडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खुफिया धिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांसफर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल दोहजार तेइस खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सीना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स रस यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाडी प्रिगोजिन का वैगनर ग्रुफी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और RSF का जगड़ा सोनी की कमाई के बटवारे की बज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाब RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपबलिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजे ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक लड़ेंगे तो उनके हर आक्शन की जवाब देही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कही भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्चमी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनोती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्जबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टक्राने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड ताकत दा मिलीशिया माइट 31 मई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबली बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मंजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्ध दिखाने का प्लैन बना चुके थे राश्टपती पोतिन और पुष की शिकर बैठक रूस के सबसे खूप सुरत शहर सेंट पीटर्जबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेर्की राश्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमूना माना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिया एजंसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादे मिर पोतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मिदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसिले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेन पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहाज पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टरेंट में डिनर के लिए लेकर गए प्रिगोजिन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी देकर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वैगनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वैगनर गुरूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिया हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर पचीस मार्च दोहजारतेईस क्रेमलिन मॉस्को रूस युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राष्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहस्य आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हथियार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर कीचिए प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी पता रहे थी उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हत्यार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप ने पूरी दुनिया को पता दिया कि वो पोतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले तो प्रेगोजिन और वैगनार गुरुप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गुरुप को शरण दी गई है वहां से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तैय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन पिछले हफ़ते रूस में एक सशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्टपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रिगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रिगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रिगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है इन्ही सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रो का सच छलावा दा इलीजुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिमिर पोतिन के तब तबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुल कर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भी ऐसी कोशिश क कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लेहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीद्वार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बार्नॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियंट ग्रीन डाय था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जख्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोश्णी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है हलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसको के मेर का चुनाव लड़ पाए नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरीए राष्टपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क, साइबेरिया, रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्सक क्षेहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत ना सुक थी टॉम्सक शेहर में विमान की इमर्जेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवलेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाँच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवलेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवलेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लौटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवलेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवलेनी के साथ जो सलूक हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौद से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 22 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के 3 बजे बिद्रो पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बन गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बन लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में वैगनार ग्रुप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की ओर कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का ऐलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रुस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रुस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रुस्तोव के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मौसको की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में 100 साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टबर्दी पुतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पुतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पुतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पुतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूप्स वैगनार गुरुप के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लोट चुके थे लेकिन वैगनार गुरुप के मालिक ये अफगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जटाई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी प्रिगोजिन को थेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि प्रिगोजिन को पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है? क्या और कैसे काम करता है? और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवास को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूटनीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनार ग्रुप नाम से कोई कंपनी रजिस्टर्ड नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनार ग्रुप से रिष्टों को सुविकार नहीं किया ऐसमें सवाल है कि वागनार ग्रुप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसोड मकर जाल दाहीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन यूक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस यूनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौसेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बात से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सेन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रिटार्ड लिफटिनिन करनल दिमित्री उत्किन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उत्योगपती येवगेनी प्रिगोज जिन्ने की है ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक बहिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लाता किया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रही साफ था इस सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब आईस आईस का गड़ था और आईस आईस के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पीमसी के लडाके थे जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पीमसी से उसका कोई लेना देना नहीं है अमेरिका में तब वैगनार पीमसी पर पाबंती लग चुकी थी वैगनार PMC के मालिक प्रिगुजिन पर आरोब था कि उसने 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की प्रिगुजिन अमेरिका की आँख की किरकिरी बन चुका था अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार PMC के लडाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगुजिन की कमपनी Concord Management and Consultancy ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इंकार कर दिया सीरिया में मारे गए रूसी लडाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरिकी नियूस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गदार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गए जुलाई 2022 सेन पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थी इस दौरान युक्रेन में वैगनार पीएमसी के लडाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉन बास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीधा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टॉरीज पर सामने आई आई स्टॉरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेंट पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार ग्रुप में भरती होने की पेशकश की है ये पहली बार था जब प्रिगोजिन ने इस खबर का खंडन नहीं किया दुनिया में सबसे ज़ादा हतियार बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाँच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पीएमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरुरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वागनर ग्रुप के मुखिया प्रिगोजिन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दा घोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उमीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में सबर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथिया रखने के अधिकार की वकालत करनेवाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिया थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई 2018 वाशिंग्टन दी सी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजन्सी एफबी आई ने गिरफ़तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन इफबी आई के पास पुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरदार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्संडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बोतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी म मदद मुहया नहीं कराए अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुआ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दोरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेज के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पोतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेज भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया की वकील की 15 चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवकेनी प्रिगोजिन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन बास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बेना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मारिया बुदिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भीजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूक्रेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंटरल अफ्रीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा बलड आन ट्रेट 25 अक्टूबर 2016 पांगी सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक खंडहर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सिंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक की सेना 2013 में ही पस्थ हो गई थी सुरक्षा की जिम्मेदारी फ्रांस और येरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माल ली इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जन्वरी 2018 पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार की मौजूद्की के खबर पहली बार दुनिया के सामने आए सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक ने M. Finance, LLC Security Service नाम की रूसी कम्पनी को दिया है सेंट्र पीटर्स बर्ग में रिजिस्टर्ड इस कम्पनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कम्पनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लड़ा के जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि ब्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबज़ा कर सकें इस बधाल अफ्रीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सबसे बड़ी हीरा कम्पनी तायम विले पर बोरी तरह कबज़ा क वैगनार ग्रुप का अफ्रीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वार सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रेह युद्ध में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सिना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सिना सूडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया धिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था सूडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स रस यानि रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोः कर दिया इस पार भी असल खिलारी प्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और RSF का जगड़ा सोनी की कमाई के बटवारे की बज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाब RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजे ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक लड़ेंगे तो उनके हर आक्शन की जवाब देही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कही भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनोती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवियत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड ताकत दा मिलीशिया माइट 31 मई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबली बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मंजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्ध दिखाने का प्लैन बना चुके थी राश्टपती पोतिन और बुश की शिखर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरकी राश्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमूना माना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिया एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पुतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसिले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टरेंट में डिनर के लिए लेकर गए प्रिगोजिन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी देकर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकष ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वागनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वागनर गुरूप के लडाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमानू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखे हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ, रेमोस ओफ टेरर युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमानू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वागनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे हमारे पास गोला बारूप सत्तर प्रतिशत कम शोईगू 11 से 9 गोला बारूप कहा है रूस के लुगों की नजर में उस वग प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुपी हैरान करने वाली थी ये रहस्य आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्त प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार गृप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार गृप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर की चीए 17 जून 2013 प्रेमिन बॉसको रूस परमाडू हत्यारों के पहली के बेलारूस पहुँच गई है रूस के परमाडू हत्यारों के बेलारूस पहुँचने के एलान के ठीक एक हफ्ते बाद वैगनार ग्रूप के चीए प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी पता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे पुतिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफ्ते पहले रूस के परमाडू हथियार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पुतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हथियार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए हैं अगर परमाडू हथियार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार ग्रूप को शरन दी गई है वहाँ से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तई है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन पिछले हफ़ते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रीगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रीगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रीगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है इन्ही सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रो का सच छलावा दा इलीजरी बॉन तेरा दिसंबर दोहजार सोला मॉस्को रूस मॉस्को की सलको पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के तब तबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भ जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लेहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबह अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंक कर भागा ये लिक्विड ब्रिलियंट ग्रीन दाई था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जक्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौस्कों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राष्टपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्सक शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नाजुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाँच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लौटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवालेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 22 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रोग पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बंद गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बंद लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार ग्रुप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की ओर कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रूस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रूस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार गुर्प के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपर्दी पोतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चुनौती उस यवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2023 क्रेमलिन मॉस्को रूप्स वैगनार गुरुप के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुरुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी पुरिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूटनीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दाहीडन रूट्स क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सैनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस यूनिट के हैं रूसी मीडिया इन सैनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौसेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं हैं बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंकी वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बात से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कमपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सैन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेफटिनिन करनल दिमित्री उत्किन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उत्योगपती येवगेनी प्रिगोजिन ने की है ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे फिल्हाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिये जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था इस सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ साथ फर्वरी 2018 दायर उजोर उत्तरी सीरिया उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब IS-IS का गड़ था और IS-IS के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार PMC के लड़ाके थे कि उसने 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की प्रिगोजिन अमेरिका की आँख की किरकरी बन चुका था अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पीमसी के लडाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगोजिन की कंपनी कॉनकॉड मैनेजमेंट एंड कंसल्टेंसी ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इनकार कर दिया सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरकी नीज वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गए जुलाई 2022 सेन पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थी इस दौरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई आई स्टोरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेंट पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार गुरुप में भरती होने की पेशकश की है ये पहली बार था जब प्रिगोजिन ने इस खबर का खंडन नहीं किया दुनिया में सबसे ज़ादा हतियार बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पेमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरुरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वागनर ग्रुप के मुखिया प्रिगोजिन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दा घोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबियाई ने गिरफ़तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबियाई के पास पुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरतार नेता और पोतिन के करीबी एलेक्सेंडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुआत में जासू सी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया पोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बुतिना के ट्रायल के दोरान रूस की सरकार के रवईये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वाभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी मदद मुहया नहीं कराए अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूता वास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथ हो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हूँ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दोरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पूतिन की तीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवगेनी प्रिगोजिन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पुतिन की परचाई है वो पुतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पुतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहाँ प्रिगोश्जिन को आगे किया जाता है मारिया बुतिना की मदद के लिए प्रिगोश्जिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भेजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजन बीते नौ साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंटरल अफ्रीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा बलड आउन ट्रेड 25 अक्टूबर 2016 पांगी सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही कुटों की बंदू के गरज रही थी सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना 2013 में ही पस्त हो गई थी सुरक्षा की जिम्मिदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माल ली Central African Republic से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज Central African Republic की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 बांगी Central African Republic में वैगनार की मौजूदकी के खबर पहली बार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खुफिय एजेंसी ने Central African Republic में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लगभग 1000 फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि Central African Republic ने M Finance LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट पीटर्सबर्ग में रेजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लड़ाके जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफरीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने Central African Republic की सबसे बड़ी हीरा कमपनी टायम विले पर बोरी तरह कबजा कर लिया वैगनार ग्रुप का अफरीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वाद सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रह युद्व में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सेना सूडान पहुची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल 2023 खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स RSF यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाड़ी ब्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सूडान में सेना और RSF का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सूडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सूडान की सेना के खिलाब RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सूडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वज़े ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक लड़ेंगे तो उनके हर आक्शन की जवाबते ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कही भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्चमी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवियत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोडी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहसे पर देखिए टेली सीरीज का ये एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 21 मई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मंजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लैन बना चुके थे राश्टपती पॉतिन और उष की शिखर बैठक रूस के सबसे खूपसूरत शहर सैंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पॉतिन ने अमेरिकी राश्टपती की खातरधारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमूना माना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्जबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोवियत खोफिया एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पुतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे लिए प्रिगोजिन को पुतिन के बास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टोरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टोरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के तद्कालीन राश्टपती जैक शिराक को प्रिगोजन के तेरते रेस्टोरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉन्ट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वैगनर ग्रूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वैगनर ग्रूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर पचीस मार्च दोहजार तेस क्रेमलिन मॉस्को रूस युकरेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युकरेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हथियार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर कीचिए प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बात तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हथियार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार गृप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पोतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हथियार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हथियार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गृप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गृप को शरन दी गई है वहां से चेर्नोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्नोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तैय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुनंदन पिछले हफते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रीगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रीगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रीगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जर्य पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रीगोजन असल में क्या है इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रीगोजन के विद्रो का सच छलावा दाइलीजुरी बॉन्ड 13 दिसम्बर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के दब दबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुल कर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और बदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लेहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विड ब्रिलियंट ग्रीन दाय था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जख्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का अरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राश्ट्रपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राश्ट्रपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गये लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नासुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मोनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाँच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्ट एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफ्तार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नाममकिन है नवालेनी के साथ जो सलूक हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 22 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रोप पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बन गारियों में वैगनार गृप के हत्यार बन लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार गृप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की और कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का एलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रोस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रोस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्णिंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौ साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपती पोतिन को सीधी चनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चनौती उस यवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार ग्रुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस वैगनार ग्रुप के लड़ाके अपनी पुरानी पोजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार ग्रुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजनसी पुरिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन को पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गड़ारी कैसे परदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने फ्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर फ्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है, क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद्ध के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर है हैरत यह कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दा हीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस युनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पुलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इंसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौसेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बात से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कम्पनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर गेर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सेन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रिटार्ड लेफटिनिन करनल दिमित्री उत्किन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उद्योग पती येवगेनी प्रिगोजिन ने की है ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे फिल्हाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिये जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था कि सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ उत्तरी सीरिया का ये इलागा तब ISIS का गड़ था और ISIS के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गय अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पीमसी के लडाके थे जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पीमसी से उसका कोई लेना देना नहीं है अमेरिका में तब वैगनार पीमसी पर पाबंती लग चुकी थी प्रिगोजन अमेरीका की आंख की किरकिरी बन चुका था अमेरीकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पीमसी के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगोजन की कंपनी Concord Management & Consultancy ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इंकार कर दिया सीरिया में मारे गए रूसी लडाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरीकी नीज वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार P.M.C. के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगेनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गई जुलाई 2022 सेंट पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थे इस दोरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रूप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाँच सेनाओं में एक रूस की है फिर राश्ट्रपती पुतिन को वैगनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरूरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वैगनर गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दघोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उमीद्वार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिकरम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई दोहजार अठारा वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबी आई ने गिरफ्तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबी आई के पास पुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरदार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्सेंडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बोतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी म मदद मुहया नहीं कराएं अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूता वास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हूँ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2020 में वो राष्टपते बुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दोरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिया में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पुतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवकेनी प्रिगोजिन का मारिया बोतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पुतिन की परचाई है वो पुतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपते पुतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मारिया बुदिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोफ लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भीजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते नौ साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंट्रल अफरीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधमके रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा ब्लड ऑन ट्रेट 25 अक्टूबर 2016 पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना 2013 में ही पस्त हो गई थी सुरक्षा की जिम्यदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार मान ली Central African Republic से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज Central African Republic की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 पांगी Central African Republic में वैगनार की मौजूद्गी के खबर पहली पार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने Central African Republic में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि Central African Republic ने M Finance LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट पीटर्सबर्ग में रेजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लड़ाके जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफरीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने Central African Republic की सबसे बड़ी हीरा कमपनी टायम विले पर बोरी तरह कबजा कर लिया वैगनार ग्रुप का अफरीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वार सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रह युद्ध में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलपशीर ने रूस के राश्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सिना सूडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सड़कों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल 2023 खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबों गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स RSF यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाड़ी प्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सूडान में सेना और RSF का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की बज़े से हुआ साल 2022 में सूडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सूडान की सेना के खिलाफ RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सूडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजे ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक ड़ेंगे तो उनके हर अक्शन की जवाब देही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कहीं भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्चमी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवियत रूस के दौर में प्रिगोजिन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजिन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 21 माई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मन्जिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लैन बना चुके थी राश्टपती पोतिन और भुष की शिखर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर सेंट पीटर्जबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरकी राश्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमून अमाना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिय एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पोतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहाज पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजिन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वागनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वागनर गुरूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में पर्माणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर पचीस मार्च दोहजार तेस क्रेमलिन मॉस्को रूस युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन वेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर ज़रा गौर कीचिए 17 जून 2013 प्रेमिन, मॉस्को, रूस परमाडू हत्यारों के पहले के बेलारूस पहुँच गई है रूस के परमाडू हत्यारों के बेलारूस पहुँचने के एलान के ठीक एक हफ़ते बाद वैगनार ग्रूप के चीप प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे पुतिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलारूस पहुच दिया जहां उन्होंने एक हफ़ते पहले रूस के परमाडू हत्यार भीजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पुतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलारूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गुरुप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गुरुप को शरण दी गई है वहाँ से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन पिछले हफ़ते रूस में एक सर्शस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्वपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले के विगनी प्रिगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रिगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रिगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है इन्ही सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रो का सच छलावा दाइलीजुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिमिर पोतिन के तब तबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भी ऐसी कोशिश क कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीद्वार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियन्ट ग्रीन दाय था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जख्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलक इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसको के मेर का चुनाव लड़ पाए नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राष्टपती पत पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क साइबेरिया रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी दिर बाद नवालेनी की हालत नासुख थी ओम्स्क शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवलेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मुनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवलेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवलेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवलेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नाममकिन है नवलेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रो पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बन गारियों में वैगनार गृप के हत्यार बन लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार गृप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की और कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का एलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रोस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रोस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपती पोतिन को सीधी चनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस वैगनार गुरुप के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुरुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी पुरिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दाहीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस युनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पुलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौ सेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बाद से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युकरेन के लिए रूस ने कोई अलग सेन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेटिनन करनल दिमित्री उद्किन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासमखास उत्योगपती येवगेनी प्रिगोजिन ने की है। ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे। फिलहाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिये जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी। सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक बहिना पहले ही हो चुकी थी। रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं। लेकिन लाता किया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए। और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया। कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ। अमेरिका के मिर्जाईल हमले में एक दर्जन से ज्यादा रूसी मारे गए। लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया। क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पी-मसी के लड़ाके थे। जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पी-मसी से उसका कोई लेना देना नहीं है। अमेरिका में तब वैगनार पी-मसी पर पाबंती लग चुकी थी। वैगनार पी-मसी के मालिक प्रिगुजिन पर आरोब था कि उसने 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की। प्रिगुजिन अमेरिका की आँख की किरकिरी बन चुका था। अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पी-मसी के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगुजिन की कंपनी कॉनकॉड मैनेजमेंट एन कंसल्टेंसी ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इंकार कर दिया। सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरकी न्यूस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिश्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीएमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीएमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगेनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इस लिए थी क्योंकि प्रिगोजन की पुरानी कंप्पनिया अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी, उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गई जुलाई 2022 सेंट पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थे इस दौरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीधा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरूरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जोड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हत्यार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी बंद्रह जुलाई 2018 वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबी आई ने गिरफ़तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबी आई के पास पुखता सबूत थे कि मारिया बोतिना रूस के असरतार नेता और बोतिन के करीबी अलेक्सेंडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुआत में जासू सी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बोतिना ने ट्रायल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बोतिना के ट्रायल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वाभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी मदद मुहया नहीं कराए अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुआ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दोरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पूतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवगेनी प्रिगोजिन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खोफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन बास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मारिया बुदिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भीजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंट्रल अफरीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहाँ पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधमके रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा बलड ऑन ट्रेट पच्चीस अक्टूबर दोहजार सोला पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक की सेना 2013 में ही पस्थ हो गई थी सुरक्षा की जिम्मेदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माली सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार की मौजूद्की के खबर पहली पार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थें लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक ने M. Finance, LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट्र पीटर्स बर्ग में रिजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लड़ा के जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि ब्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफ्रीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सबसे बड़ी हीरा कमपनी दायम विले पर बोरी तरह कबजा कर ल ग्रेह युद्ध में जुलस रहे सुडान के ततकालीन ताना शाह ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पुतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सिना सुडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया धिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सुडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सुडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सुडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सुडान की सेना के साथ मिलकर वशीर का तखता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सुडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊंँ पर थी सुडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था सुडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सुडान की पैरा मिलिटरी फोर्स रस यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाली प्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और आरेसिफ का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाब आरेसिफ के असंतोष को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां आरेसिफ के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कंपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजे ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक ड़ेंगे तो उनके हर आक्शन की जवाब दे ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कही भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्चमी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोड़पती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 31 माई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मन्जिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका की राष्टपती को रूस की चका चौन्ध दिखाने का प्लैन बना चुके थी राश्टपती पोतिन और भुश की शिखर बैठक रूस के सबसे खूपसुरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरीकी राश्टपती की खातिरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमून अमाना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिय एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पोतिन सेंट पीडर्सबर्ग के मेयर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के बास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहाज पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजिन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वागनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वागनर गुरूप के लडाके अपने दुस्साहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखे हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वागनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे हमारे पास गोला बारूप सत्तर प्रतिशत कम है शोईगू 11 से 9 गोला बारूप कहा है रूस के लोगों की नजर में उस वग प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुपी हैरान करने वाली थी ये रहस्य आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार गुरुप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार गुरुप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जड़ा गौर कीची 17 जून 2013, क्रेमलिन, मॉस्को, रूस परमाडू हत्यारों के पहली के बेलारूस पहुँच गई है रूस के परमाडू हत्यारों के बेलारूस पहुँचने के ऐलान के ठीक एक हफते बाद वैगनार क्रूप के चीज प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गद्दारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे पुतिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हत्यार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार क्रूप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पुतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा? ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गुरूप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गुरूप को शरन दी गई है वहाँ से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तै है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन पिछले हफते रूस में एक सर्शस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के मालेक येवेगिनी प्रीगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रीगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रीगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाय रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है? इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रो का सच चलावा दाइलीजुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के तब तबे को चुनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवालेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवालेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लहाजा नवालेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवालेनी उस दिन सुबह अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंग कर भागा ये लिक्विट ब्रिलियंट ग्रीन दाय था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जक्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थगों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसको के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राष्टपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क साइबेरिया रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत ना सुप थी ओम्स्क शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मुनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लौटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवालेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रो पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बंद गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बंद लड़ाकों को देखा उन्होंने रूस के रक्षा मंतरी के खिलाफ जंग का एलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रोस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रोस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपर्दी पोतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोस्जिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुर्प के मुखिया प्रिगोस्जिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2023 क्रेमलिन मॉस्को रूप्स वैगनार गुर्प के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुर्प के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जदाई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी पुरिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूटनीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्वीकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दा हीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन यूक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस यूनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौ सेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बाद से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर गैर कानूनी था बाना यही गया की युक्रेइन के लिए रूस ने कोई अलक सेन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता यह भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेटेनिन करनल दिमित्री उतकिन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासमखास उत्योगपती येवगेनी प्रिगोजिन ने की है ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे फिल्हाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिये जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था कि सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ साथ फर्वरी 2018 दायर उजोर उत्तरी सीरिया उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब IIS-IS का गड़ था और IIS-IS के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूसी मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार PMC के लड़ाके थे के उसने 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की प्रिगोजिन अमेरिका की आँख की किरकरी बन चुका था अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार PMC के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगोजिन की कंपनी Concord Management and Consultancy ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इनकार कर दिया सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुक थी अमेरिकी न्यूस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गए जुलाई 2022 सेन पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थी इस दौरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आए आई स्टोरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेंट पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार गुरुप में भरती होने की पेशकश की है ये पहली बार था जब प्रिगोजिन ने इस खबर का खंडन नहीं किया दुनिया में सबसे ज़्यादा हतियार बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पेमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरुरत क्यूं पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वागनर ग्रुप के मुखिया प्रिगोजिन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दा घोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई 2018 वाशिंग्टन डी सी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजन्सी एफबी आई ने गिरफ्तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबी आई के पास बुखता सबूत थे कि मारिया बोतिना रूस के असर दार नेता और बोतिन के करीबी इलेक्झेंडर तौर्शिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बोतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी म मदद मुहया नहीं कराएं अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हूँ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटरव्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पोतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था उतिन के बेहत करीबी येवकेनी प्रिगोजिन का मारिया बोतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राश्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहाँ प्रिगोश्जिन को आगे किया जाता है मारिया बुतिना की मदद के लिए प्रिगोश्जिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भेजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंटरल अफ्रीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा बलड ऑन ट्रेट पचीस अक्टूबर दोहजार सोला पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक छे दशक से जारी ग्रेह युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही कुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना 2013 में ही पस्त हो गई थी सुरक्षा की जिम्मेदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माली सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जन्वरी 2018 बांगी सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक में वैगनार की मौजूद्की के खबर पहली बार दुनिया के सामने आए सितंबर 2018 में युक्रेन के होफिय एजेंसी ने सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक ने M. Finance, LLC Security Service नाम की रूसी कम्पनी को दिया है सेंट्र पीटर्स बर्ग में रेजिस्टर्ड इस कम्पनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कम्पनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लड़ा के जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सके इस बधाल अफ्रीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सबसे बड़ी हीरा कम्पनी दायम विले पर बोरी तरह कबजा कर वैगनार ग्रुप का अफ्रीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वाद सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रेह युद्ध में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सिना सूडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया धिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांसवर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल दोहजार तेइस खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल बॉर छड़ गई वहां सेना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स आरेसफ यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाडी ब्रिगोजिन का वैगनर ग्रुफी था दावा किया जाता है कि सूडान में सेना और आरेसफ का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सूडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सूडान की सेना के खिलाब आरेसफ के असंतोष को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां आरेसफ के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सूडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजय ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक लड़ेंगे, तो उनके हर आक्शन की जबाब दे ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कहीं भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोड़ी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोड़पती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का ये एपिसोड ताकत दा मिलीशिया माइट 21 मई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मंजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका की राष्टपती को रूस की चका चौन्ध दिखाने का प्लैन बना चुके थे राश्ट पति पोतिन और बुष की शिखर बैठक रूस के सबसे खुब सूरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरकी राश्ट पति की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इसे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमूना माना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्जबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्जबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिया एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पुतिन सेंट पीटर्जबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के बास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसिले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंद पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजिन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वैगनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वैगनर गुरूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिये हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राष्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हथियार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर कीचिए प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे करतारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बात तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हथियार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार गृप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पोतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हथियार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हथियार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गृप युक्रेण में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गृप को शरन दी गई है वहां से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुनंदन पिछले हफते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रीगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रीगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रीगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है इन्ही सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रो का सच छलावा दाइलीजुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के तब तबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लेहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राश्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राश्ट्रपती चुनाव में समर्धन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विड ब्रिलियंट ग्रीन दाय था जिसे रूस में जैलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जख्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जैलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राश्ट्रपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राश्ट्रपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्सक शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नाजुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाँच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवालेनी के साथ जो सलूक हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 22 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रोप पूरे रूस में यही शब्द गुंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बंद गारियों में वैगनार गृप के हत्यार बंद लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार गृप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की और कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिलाफ जंग का एलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रोस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रोस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्णिंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपती पोतिन को सीधी चनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार ग्रुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस वैगनार ग्रुप के लड़ाके अपनी पुरानी पोजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार ग्रुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जदाई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफी एजनसी पुरीगोजिन को थेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गतारी कैसे बर्दाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद्ध के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर है हैरत यह कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दा हीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस युनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पुलाइट पीपल यानी शांत सभ्य इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौसेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं। क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं हैं बल्कि क्रीमिया के ही लोग हैं। एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर के लडाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था। रूस ने तब इस बाद से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है। रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी। रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर गैर कानूनी था। माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सेन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है। मारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी। 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी। रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं। लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए। और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया। अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ। सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था कि सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं। इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ। उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब आईएस आईएस का गड़ था और आईएस आईएस के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था। उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए। 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की प्रिगोजिन अमेरिका की आँख की किरकरी बन चुका था अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पीमसी के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगोजिन की कंपनी कॉनकॉड मैनेजमेंट एंड कंसल्टेंसी ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इंकार कर दिया सीरिया बारे गए रूसी लडाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेर्की निउस वेबसाइट सीएनन ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार पी-एमसी के बारे में रूस में कोई भी ख़बर छापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी को नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरो पॉलिस है जी हां एव्रो पॉलिस शि दमबर 2016 में यह कंपनी भी ये वगनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गई युकरेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थे इस दोरान युकरेन में वैगनार प्रिगोजिन की लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीधा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरूरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उमीद्वार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जोड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हत्यार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी 15 जुलाई 2018 वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबी आई ने गिरफतार कर लिया है मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन FBI के पास पुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरतार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्सेंडर तॉर्शिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया पोतिना ने ट्रायल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया पोतिना के ट्रायल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी मदद मुहया नहीं कराए अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बोतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हूँ मारिया बोतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते बोतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किस ने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेज के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पूतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेज भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीज चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था उतिन के बेहत करीबी येवगेनी प्रिगोजन का मारिया बोतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मारिया पुतिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भेजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंटरल अफरीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहाँ पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा बलड आन ट्रेट पच्चीस अक्टूबर 2016 पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही कुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक की सेना 2013 में ही पस्त हो गई थी सुरक्षा की जिम्यदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार मान ली Central African Republic से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज Central African Republic की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जन्वरी 2018 बांगी Central African Republic में वैगनार की मौजूद्गी के खबर पहली बार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने Central African Republic में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि Central African Republic ने M Finance LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट पीटर्सबर्ग में रेजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लड़ाके जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफरीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने Central African Republic की सबसे बड़ी हीरा कमपनी टायम विले पर बोरी तरह कबजा कर लिया वैगनार ग्रुप का अफरीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वाद सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रह युद्व में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलपशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सेना सूडान पहुची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में तानाशा बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल 2023 खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबों गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स RSF यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाड़ी ब्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सूडान में सेना और RSF का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सूडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सूडान की सेना के खिलाब RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सूडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कंपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगणार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वज़े ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक लडेंगे तो उनके हर अक्शन की जवाब दे ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगणार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कहीं भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवियत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहसे पर देखिए टेली सीरीज का ये एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 21 माई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मन्जिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लैन बना चुके थे राश्टपती पोटिन और बुष की शिखर बैठक रूस के सबसे खूपसुरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोटिन ने अमेरीकी राश्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इसे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमून अमाना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोवियत खोफिय एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी। कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था। इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा। दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई। प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला। 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टोरेंट खोला। पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही। रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टोरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया। साल 2001 में पुतिन फ्रांस के तदकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टोरेंट में डिनर के लिए ले कर ग किया था कि प्रिगोजन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकष ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वैगनर ग्रूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के पर्माणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वैगनर ग्रूप के लड़ाके अपने दुस्थाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में पर्माणू हतियार वैगनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले सवाल का जबाब, देखे हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड, खौफ, रेमोस ओफ टेरर. जंग लड़ रहे वैगनार ग्रुप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे. प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप के फाइटर्स हीरो थे, जिन्होंने पाखमत को युक्रेइन से चीन लिया था. प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालिया दे रहे थे. इस पर राश्टपदे पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी. ये रहस्य आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्त प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रुप के साथ था. प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रुप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे. प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर की चीए. 17 जून 2013, प्रेमिन, मौस्को, रूस. परमाडू हत्यारों के पहली के बेलारूस पहुँच गई है. रूस के परमाडू हत्यारों के बेलारूस पहुँचने के एलान के ठीग एक हफ़ते बाद, खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थे, उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया, लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे, पुतिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलारूस पहुँच दिया, कि वो पुतिन के भी कंट्रोल से बाहर है, ऐसे में अगर बेलारूस में तैनार, रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए, तो क्या होगा, ये सोच कर ही पश्चिम के तेशों के भोश उड़े हुए हैं, अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले, तो प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं, बेलारूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार ग्रुप को शरन दी गई है, वहां से चेर्नोबिल की दूरी लगभग 400 क है, चेर्नोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है, जिसमें अगर आग लगी, तो रेडियेशन से विनाश तैय है। प्रिगोजन ने चुनौती दी, जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया। सवाल बहुत से हैं, क्या प्रिगोजन पुतिन के लिए भसमासुर बन गया, या फिर प्रिगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है, जिसके जर्य पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है, इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में, जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रो का सच चलावा, दैली जुरी बॉन्ड जेल की हवा भी खा चुके थे, लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है, लेहाजा नवालेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे चार बहीने बाद, 27 अप्रेल, 2017, बारनौल, अल्ताई, रूस मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर, बारनौल शेहर में एलेक्सी नवालेनी उस दिन सुबह अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्धन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियन्ट ग्रीन दाई था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जक्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राश्ट्रपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राश्ट्रपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गये लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नासुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मोनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाँच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफ्तार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नाममकिन है नवालेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रोप पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बन गारियों में वैगनार गृप के हत्यार बन लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार गृप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की और कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का एलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रोस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रोस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौ साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपती पोतिन को सीधी चनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चनौती उस यवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस वैगनार गुरुप के लड़ाके अपनी पुरानी पोजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुरुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजनसी प्रिगोजिन को थेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गयी पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि प्रिगोजिन को पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली? क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया? या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है? इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी है इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है? वैगनार ग्रूप क्या है? क्या और कैसे काम करता है? और इस से भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रूप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद्ध के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज़ुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दा हीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस युनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पुलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इंसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शाइद ये रूस की नौसेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बाद से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सैन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेटिनिन करनल दिमेटरी उतकिन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासमखास उद्योगपती येवगेनी प्रिगोजिन ने की है। ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे। फिलहाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिए जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी। सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी। रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं। लेकिन लाता किया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए। और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया। कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ। अमेरिका के मिर्जाईल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूसी मारे गए। लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया। क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पी-म-सी के लड़ाके थे। जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पी-म-सी से उसका कोई लेना देना नहीं है। अमेरिका में तब वैगनार पी-म-सी पर पाबंती लग चुकी थी। वैगनार पी-म-सी के मालिक प्रिगुजिन पर आरोब था कि उसने 2016 में अमेरिका के राष्टपती पत के चुनावों को हैकर्स और सोशल मीडिया ट्रोल्स के जरीए प्रभावित करने की कोशिश की। प्रिगुजिन अमेरिका की आँख की किरकिरी बन चुका था। अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पी-म-सी के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा तो प्रिगुजिन की कंपनी कॉनकॉड मैनेजमेंट एंड कंसल्टेंसी ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इंकार कर दिया। सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरकी न्यूस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिश्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है जी हाँ ये कंपनी भी येवगनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी उन पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलि लिस्ट में आ गई जुलाई 2022 सेंट पीटर्सबर्ग जेल रूस युक्रेन पर रूस का हमला हुए पांच महीने बीच चुके थे इस दौरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लडाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रूप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई आई स्टोरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेन पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार ग्रूप में भरती होने की पेशकश की है ये पहली पार था जब प्रिगोजिन ने इस खबर का खंडन नहीं किया दुनिया में सबसे ज़्यादा हतियार बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाँच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्च्रपती पुतिन को वागनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की ज़रुवत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वागनर गुरुप के मुखिया प्रिगोजन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दगोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उमीद्वार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई दोहजार अठारा वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबी आई ने गिरफ्तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबी-आई के पास बुखता सबूत थे कि मारिया पोतिना रूस के असरदार नेता और पोतिन के करीबी अलेक्सजेंडर तौर्षिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बोतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी म मदद मुहया नहीं कराएं अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूता वास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बोतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुए मारिया बोतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2020 में वो राष्टपते बोतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किस ने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटर्व्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेज के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पूतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेज भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवकेनी प्रिगोजिन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मारिया बुदिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूज भीजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंट्रल अफरीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधमके रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा ब्लड ऑन ट्रेट 25 अक्टूबर 2016 पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना 2013 में ही पस्थ हो गई थी सुरक्षा की जिम्मेदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार मान ली Central African Republic से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज Central African Republic की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 पांगी Central African Republic में वैगनार की मौजूद्गी के खबर पहली पार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने Central African Republic में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि Central African Republic ने M Finance LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट पीटर्सबर्ग में रेजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासे के बाद लोगों को समझ में आया कि Central African Republic में वैगनार ग्रुप के लड़ाके जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफरीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने Central African Republic की सबसे बड़ी हीरा कमपनी टायम विले पर बोरी तरह कबजा कर लिया वैगनार ग्रुप का अफरीकी महादवीट में ये खेल सिर्फ एक देश में सीमित नहीं है इस धंधे की शर्वार सूडान से हुई 12 दिसंबर 2017 खार्तूम सूडान ग्रह युद्व में जुलस रहे सूडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलपशीर ने रूस के राष्टपती पोतिन से रूसी सिना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सिना सूडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सूडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सूडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सूडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सूडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सूडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सूडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल 2023 खार्तूम सूडान सूडान में इस बार अजीबों गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सूडान की पैरा मिलिटरी फोर्स RSF यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाड़ी प्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सूडान में सेना और RSF का जगणा सोनी की कमाई के बठवारे की बज़े से हुआ साल 2022 में सूडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सूडान की सेना के खिलाफ RSF के असंतोश को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां RSF के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सूडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कंपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वजे ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक ड़ेंगे तो उनके हर आक्शन की जवाब देही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कही भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्चमी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवियत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 21 माई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मनजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका के राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लान बना चुके थी राश्टपती पोतिन और बुश की शिखर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरिकी राश्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमून अमाना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिय एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पोतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहाज पर तैरता हुआ रेस्टरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के ततकालीन राश्टपती जाक शिराक को प्रिगोजिन के तैरते रेस्टरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजिन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजिन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकष ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वागनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वागनर गुरूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर पचीस मार्च दोहजार तेस क्रेमलिन मॉस्को रूस युकरेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युकरेन में जंग लड़ रहे वागनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जेनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युकरेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर ज़रा गौर कीचिए प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हत्यार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप ने पूरी दुनिया को पता दिया कि वो पोतिन के भी कंट्रोल से बाहर हैं ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोचकर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए हैं अगर परमाडू हत्यार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार गुरुप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं। बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार गुरुप को शरण दी गई है। वहाँ से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है। चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है। जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तैय है। नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन। पिछले हफ़ते रूस में एक सर्शस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संस्नी मच गई। रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रिगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया। सवाल बहुत से हैं क्या प्रिगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रिगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजिन असल में क्या है इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजिन के विद्रो का सच छलावा दाइलीजुरी बॉन तेरा दिसम्बर दोहजार सोला मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के तब तबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पोतिन के खिलाफ है लेहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपधी पत के उम्मीदवार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबह अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपधी चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियंट ग्रीन दाय था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जख्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलक इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसको के मेर का चुनाव लड़ पाए नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राष्टपती पत पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क, साइबेरिया, रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्सक शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नासुक थी ओम्स्क शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवलेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मुनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवलेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवलेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफ्तार कर लिया कि नवलेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नाममकिन है नवलेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गया 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रोप पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बंद गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बंद लड़ाकों को देखा उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का एलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रोस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रोस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपती पोतिन को सीधी चनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुरुप के मुखिया प्रिगोजिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2023 क्रेमलिन मॉस्को रूप्स वैगनार गुरुप के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुरुप के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जताई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी पुरिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रूप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रूप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूट नीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉन्ट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दाहीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन युक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सेनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस युनिट के हैं रूसी मीडिया इन सेनिकों को पुलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इनसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौ सेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीएमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बाद से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीएमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेइन के लिए रूस ने कोई अलग सैन्य दस्ता वैगनार पीएमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेटिनिन करनल दिमित्री उतकिन ने वैगनार पीएमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासम खास उत्योकपती येवगनी प्रिगोजिन ने की है ग्रूप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे फिल्हाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिये जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक बहिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला जारती रहे साफ था कि सीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब ISIS का गड़ था और ISIS के ठेकानों पर अमेरिका भी तापड़ तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला ज़ाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पीमसी के लडाके थे जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पीमसी से उसका कोई लेना देना नहीं है अमेरिका में तब वैगनार पीमसी पर पाबंती लग चुकी थी प्रिगोजन अमेरिका की आँख की किरकरी बन चुका था। अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पीमसी के लड़ाकों के बारे में जानना चाहा, तो प्रिगोजन की कमपनी Concord Management and Consultancy ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इनकार कर सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी। अमेरिकी न्यूस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार पीमसी के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है। गया। वैगनार पीमसी की सीरिया में मौझूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेज सामने आया। मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है। उस कंपनी का नाम वैगनार पीमसी नहीं बलकि एवरोपॉलिस है। जी हाँ, एवरोपॉलिस। सितंबर 2016 में ये कंपनी भी येवगनी प्रिगोजिन नहीं खोली थी। नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलिए थी क्योंकि प्रिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी, उन पर पाबंदी लग चुकी प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गए। जुलाई 2022 सेंट पीटर्सबर्ग जेल रूस। युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाच महीने बीच चुके थे। इस दौरान युक्रेन में वैगना प्रिगोजिन की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी। डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार ग्रुप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था। पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीथा कनेक्शन रूस क खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीज पर सामने आई। आई स्टोरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेन पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार ग्रुप में भरती होने की पेशकश की है। ये पहली बार था जब प्रिगोज सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है। फिर राश्रपती पुतिन को वैगनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरुरत क्यों पड़ी। ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वैगनर ग्रुप के 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे। यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई दोहजार अठारा वाशिंग्टन दीसी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन्चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजनसी एफबी आई ने गिरफ़तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार ने लेकिन एफबी आई के पास वुखता सबूत थे कि मारिया बोतिना रूस के असरदार नेता और बोतिन के करीबी अलेकसेंडर तॉर्षिन के लिए काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बुतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बुतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वाभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानून मदद मुहया नहीं कराएं अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूता वास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथ हो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुआ मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दोरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटरव्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पूतिन की टीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिका में मारिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था पुतिन के बेहत करीबी येवगेनी प्रिगोजिन का मारिया बुतिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैसियत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खोफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन बास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहां प्रिगोजिन को आगे किया जाता है मारिया बुदिना की मदद के लिए प्रिगोजिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भीजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजिन बीते नौ साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंट्रल अफ्रीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहाँ पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धंदा बलड ऑन ट्रेट पच्चीस अक्टूबर दोहजार सोला पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक छे दशक से जारी ग्रेह युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही गुटों की बंदू के गरज रही थी सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक की सेना 2013 में ही पस्थ हो गई थी सुरक्षा की जिम्मेदारी फ्रांस और यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माली सेंट्रल आफ्रिकन रिपबलिक से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जनवरी 2018 बांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार की मौजूद्की के खबर पहली बार दुनिया के सामने आई सितंबर 2018 में युक्रेन के खोफिय एजेंसी ने सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक ने M. Finance, LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट्र पीटर्स बर्ग में रिजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लड़ा के जंग इसली लड़ रहे हैं ताकि ब्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सकें इस बधाल अफ्रीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सबसे बड़ी हीरा कमपनी दायम विले पर बोरी तरह कबजा कर ल ग्रेह युद्ध में जुलस रहे सुडान के ततकालीन ताना शाह ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पुतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सिना सुडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया धिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सुडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांसफर कर दिया गया है जल्दी सुडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सुडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सुडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सुडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सुडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल दोहजार तेक्स खार्तूम सुडान सुडान में इस बार अजीबों गरीब सिवल वार छड़ गई वहां सेना के खिलाब सुडान की पैरा मिलिटरी फोर्स रस यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाड़ी प्रिगोजिन का वैगनार ग्रुपी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और आरेसिफ का जगणा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाब आरेसिफ के असंतोष को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां आरेसिफ के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कंपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जवीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़कों को दिया गया है वजह ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक ड़़ेंगे तो उनके हर आक्शन की जबाब देही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़के अगर मरते हैं या लोगों को मारते हैं तो दोनों ही सूरत में रूस को कहीं भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोरी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोणपती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड टाकत दा मिलीशिया माइट 31 माई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मन्जिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका की राष्टपती को रूस की चका चौन्ध दिखाने का प्लैन बना चुके थी राश्टपती पोतिन और बुश की शिखर बैठक रूस के सबसे खूब सुरत शहर सेंट पीटर्सबर्ग में हुई जहां पोतिन ने अमेरिकी राश्टपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इससे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमून अमाना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला उन दिनों सोव्यत खोफिय एजनसी केजीबी से इस्तीफा देने के बाद लादेमिर पुतिन सेंट पीटर्सबर्ग के मेर के सलाहकार के रूप में काम कर रहे थे उनकी जिम्मेदारी विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के बास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टोरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टोरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के तद्कालीन राश्टपती जैक शिराक को प्रिगोजन के तेरते रेस्टोरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉंट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वागनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वागनर गुरूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमानू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखे हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ, रेमोस ओफ टेरर युक्रेन वार के तेरा महिने बाद, जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमानू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वागनार ग्रुप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑग जेनरल स्टाफ वैलरी गेरसिमोग के खिलाफ नोर्चा खोल चुके थे हमारे पास गोला बारूद सत्तर प्रतिशत कम शोईगू गेरसिमोग गोला बारूद कहा है रूस के लोगों की नजर में उस वक्ष प्रिगोजिन और वैगनार ग्रुप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से छीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राश्टपते पोतिन की चुपी हैरान करने वाली थी ये रहस्य आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ष प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रुप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रुप के फाइटर्स के हत्यार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर की चीए 17 जून 2013, क्रेमलिन, मॉसको, रूस परमाडू हत्यारों के पहली के बेलारूस पहुँच गई है रूस के परमाडू हत्यारों के बेलारूस पहुँचने के ऐलान के ठीग एक हफते बाद वैगनार ग्रूप के चीए प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थे उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बाद तस्वीर बदल थे पुतिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हत्यार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो पुतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हत्यार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा? ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार ग्रूप को शरण दी गई है वहाँ से चेर्नोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्नोबिल में बेलरू कचरे का भंडार है जसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तैय है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुननदन पिछले हफ़ते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संस्नी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले किये विगनी प्रिगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रिगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रिगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजन असल में क्या है इनी सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजन के विद्रो का सच छलावा दा इलीजुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के तब तबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवालेनी खुल कर सामने आ चुके थे नवालेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और पदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लहाजा नवालेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राष्ट्रपती पत के उम्मीदवार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवालेनी उस दिन सुबह अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राष्ट्रपती चुनाव में समर्थन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंकर भागा ये लिक्विट ब्रिलियंट ग्रीन दाए था जिसे रूस में जेलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जक्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जेलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाएंख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राष्टपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राष्टपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया 20 अगस्त 2020 ओम्स्क साइबेरिया रूस नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्स्क शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत ना सुप थी ओम्स्क शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफतार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नामुम्किन है नवालेनी के साथ जो सलूख हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जिन्दगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 20 साल बाद ही बदल गे 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रो पूरे रूस में यही शब्द गूंजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बंद गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बंद लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार ग्रुप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की ओर कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिलाफ जंग का ऐलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रूस्तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करे रूस्तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रोस्तोफ के बाद वैगनार गुर्प के फाइटर्स मॉस्को की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्निंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टबर्दी पोतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोस्जिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है पोतिन ने एलान कर दिया कि वो इस गद्दारी को कुचल देंगे लेकिन कुछ घंटों के गदर के बाद सीन बदल गया मॉस्को से लगभग 200 किलोमीटर पहले वैगनार गुर्प के मुखिया प्रिगोस्जिन ने युद्ध विराम का एलान कर दिया 25 जून 2023 क्रेमलिन मॉस्को रूप्स वैगनार गुर्प के लड़ाके अपनी पुरानी पुजिशन पर वापस लौट चुके थे लेकिन वैगनार गुर्प के मालिक ये अवगेनी का कहीं पता नहीं था आशंका जदाई जा रही थी कि उससे या तो गिरफतार किया जा चुका है या फिर रूस की खोफिय एजेंसी पुरिगोजिन को ठेकाने लगा चुकी है लेकिन ये आशंका भी हवा हो गई पुतिन के प्रवक्ता ने साफ किया कि पुतिन ने माफ कर दिया है आखिर पुतिन ने इतनी बड़ी गदारी कैसे बरदाश्ट कर ली क्या पुतिन ने प्रिगोजिन के साथ 30 साल पुराने रिष्टों का लिहास किया या फिर प्रिगोजिन का वित्रो और उसे माफ करके बेलरूस भेजने के पीछे पुतिन का कोई प्लान है इस सवाल ने दुनिया भर की खोफिय एजेंसियों के दिमाग की बत्ती जला दी इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको ये समझना होगा कि प्रिगोजिन कौन है वैगनार ग्रुप क्या है क्या और कैसे काम करता है और इससे भी बड़ी बात कि जिस रूस में विपक्ष के नेताओं की आवाज को चलती जाती है उस रूस में वैगनार ग्रुप किसके इशारे पर इतना बड़ा हो गया कि वो पोतिन की वार्निंग भी अनसुनी कर बैठा दुनिया के किसी भी हिस्से में जब भी कूटनीती और रननीती के मोचे पर रूस कहीं फसा तो प्रिगोजन संकट मोचक बनकर उसके सामने आया प्रिगोजन का नाम क्रिमिया युद के बाद सुर्खियों में आया लेकिन ताज्जुब है कि रूस में वागनर ग्रूप नाम से कोई कमपनी रजिस्टर नहीं है जबकि ये एक प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर है हैरत ये कि प्रिगोजन ने भी कभी वागनर ग्रूप से रिष्टों को स्विकार नहीं किया एसमें सवाल है कि वागनर ग्रूप कहां से आया और प्रिगोजन परदे के पीछे रहकर क्या करता रहा देखे टेली सीरीज का ये एपिसूड मकर जाल दाहीडन रूट्स पीस वरवरी दोहजार चोटा क्रीमिया ततकालीन यूक्रेन रूस क्रीमिया पर कबजे के लिए रूस की सेना को देखकर दुनिया भर के रक्षा विशेशक्यों का माथा ठनक गया किसी को पता नहीं था कि हरे रंग की वर्दी में चेहरे पर मास्क लगाए जो सैनिक क्रीमिया में खुसे हैं वो रूस की सेना की किस यूनिट के हैं रूसी मीडिया इन सैनिकों को पॉलाइट पीपल यानी शान्त सभ्य इंसान बता रही थी कुछ लोगों को लगा कि शायद ये रूस की नौ सेना के कमांडो हैं जो अपनी पहचान छेपाने के लिए चेहरे पर मास्क लगाए हुए हैं क्रीमिया पर कबजे के बाद रूस की सरकार ने साफ किया कि ये रूसी सेना के जवान नहीं है बलकि क्रीमिया के ही लोग हैं एक महीने बाद खुलासा हुआ कि हरे रंग की वर्दी वाले सैनिक वैगनार पीमसी यानी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर के लड़ाके हैं जिन्हें क्रीमिया में स्पेशल ओपरेशन के लिए भेजा गया था रूस ने तब इस बात से साफ इंकार कर दिया कि वैगनार पीमसी नाम की कोई प्राइवेट सेना है रूस में ऐसी कोई कंपनी रेजिस्टर्ड नहीं थी रूस के कानून के हिसाब से भी प्राइवेट मिलिटरी कॉंट्राक्टर गैर कानूनी था माना यही गया कि युक्रेन के लिए रूस ने कोई अलग सैन्य दस्ता वैगनार पीमसी बनाया है पता ये भी चला कि क्रीमिया पर हमले से ठीक पहले रूस की सेना के एक रेटार्ड लेटिनिन करनल दिमित्री उत्किन ने वैगनार पीमसी बनाया है जिसकी फंडिंग पुतिन के खासमखास उत्योगपती येवगेनी प्रिगोजिन ने की है ग्रुप का नाम वैगनार क्यों रखा गया ये कहानी आपको आगे बताएंगे फिल्हाल तो वैगनार का वो मकड़ जाल देखिये जिसके बारे में 2015 तक किसी को भनक भी नहीं थी 20 अक्टूबर 2015 लातकिया सीरिया सीरिया के ग्रेह युद्ध में रूस की एंट्री एक महिना पहले ही हो चुकी थी रूस ने ये बात छिपाई नहीं कि उसके सैनिक सीरिया में बशर अलसत की तरफ से जंग लड़ रहे हैं लेकिन लातकिया इलाके में आतंकियों के साथ लड़ाई में तीन रूसी सैनिक मारे गए और रूस ने उन्हें अपना सैनिक मानने सही इंकार कर दिया अगले तीन साल तक ऐसा कई बार हुआ सीरिया में रूसी जवान मारे जाते रहे और रूसी सरकार पल्ला झारती रहे इस शीरिया में रूस की सेना के साथ वैगनार के लड़ाके भी जंग लड़ रहे हैं इस जंग का ठेका कितने में मिला और ठेकेदार कौन है इसका पढ़ना फाश तीन साल बाद हुआ उत्तरी सीरिया का ये इलाका तब IISIS का गड़ था और IISIS के ठेकानों पर अमेरिका भी तापर तोड़ हमले कर रहा था उस दिन ऐसे ही एक अमेरिकी हमले की चपेट में रूस की सेना भी आ गए अमेरिका की मिर्जाइल हमले में एक दरजन से ज्यादा रूस ही मारे गए लेकिन इस बार भी रूस के मारे गए जवानों से पल्ला जाड़ लिया गया क्योंकि वो सारे के सारे वैगनार पीमसी के लडाके थे जिनके बारे में रूस का दावा था कि वैगनार पीमसी से उसका कोई लेना देना नहीं है अमेरिका में तब वैगनार पीमसी पर पाबंदी लग चुकी थी प्रिगोजिन अमेरिका की आँख की किर्किरी बन चुका था, अमेरिकी मीडिया ने जब सीरिया में मारे गए वैगनार पीमसी के लडाकों के बारे में जानना चाहा, तो प्रिगोजिन की कंपनी Concord Management and Consultancy ने वैगनार के साथ किसी भी तरह के रिष्टे से साफ इनकार कर दिया सीरिया में मारे गए रूसी लड़ाकों के बारे में रूस की मीडिया भी चुप थी अमेरकी न्यूस वेबसाइट CNN ने अपनी एक रिपोर्ट में दावा किया कि वैगनार PMC के बारे में रूस में कोई भी खबर चापना मना है रूस में एक छोटी सी न्यूस वेबसाइट चलाने वाले पत्रकार देनिस कुरतकोव ने ये खबर चापी जिसके बाद उन्हें दोस्तों और रिष्टेदारों के जरीए धमकाया गया रूस की सोशल मीडिया पर देनिस कुरतकोव को गद्दार घोशित कर दिया गया वैगनार पीएमसी की सीरिया में मौजूद्गी की परताल आगे बढ़ी तो एक और पेच सामने आया मालूब हुआ कि सीरिया ने रूस की जिस कंपनी को भाड़े के सैनिक भेजने का ठेका दिया है उस कंपनी का नाम वैगनार पीएमसी नहीं बलकी एवरोपॉलिस है जी हाँ एवरोपॉलिस सिटमबर 2016 में ये कंपनी भी येवगेनी परिगोजिन नहीं खोली थी नई कंपनी खोलने की जरूरत इसलियה थी क्योंकि परिगोजिन की पुरानी कंपनियां अमेरिका में ब्लैक लिस्ट हो चुकी थी, उन पर पाबंदी लग चुकी थी। प्रिगोजिन की ये नई कंपनी एवरोपॉलिस भी 2018 में अमेरिका की प्रतिबंधित कंपनियों की लिस्ट में आ गई। जुलाई 2020, सेन पीटर्सबर्ग जेल, रूस। युक्रेन पर रूस का हमला हुए पाँच महीने बीच चुके थे। इस दोरान युक्रेन में वैगनार पीमसी के लड़ाकों की मौजूदकी की खबरें लगातार आ रही थी। डॉनबास इलाके में रूस की सेना से ज्यादा वैगनार गृप एक्टिव था लेकिन प्रिगोजिन तब तक फ्रंट पर नहीं था। पहली बार वैगनार के साथ प्रिगोजिन का सीधा कनेक्शन रूस के खोजी पत्रकारों की वेबसाइट आई स्टोरीस पर सामने आई। आई स्टोरीज की रिपोर्ट में दावा किया गया कि प्रिगोजिन ने सेंट पीटर्सबर्ग जेल के कैदियों को वैगनार गुरुप में भरती होने की पेशकश की है ये पहली बार था जब प्रिगोजिन ने इस खबर का खंडन नहीं किया दुनिया में सबसे ज़ादा हतियार बेचने वाले देशों में रूस दूसरे नंबर पर है दुनिया की सबसे शक्तिशाली पाच सिनाओं में एक रूस की है फिर राश्रपती पुतिन को वागनर पीमसी के नाम से प्राइवेट मिलिटरी बनाने की जरुरत क्यों पड़ी ऐसा कौन सा काम है जिसके लिए पुतिन को अपने आर्मी चीफ के बजाए वागनर ग्रुप के मुखिया प्रिगोजिन की मदद लेनी पड़ती है ये खेल समझने के लिए देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड परचाई दा घोस्ट ब्रिगेट 12 जुलाई 2015 लोस एंजलेस अमेरिका रेपब्लिकन पार्टी के उम्मीदवार की हैसियत से डॉनल्ड ट्रॉम्प फ्रीडम फेस्ट कारिक्रम में समर्थन जुटाने पहुँचे थे यहां उनका सामना रूस और अमेरिका के रिष्टों से जुड़े सवाल से हुआ ट्रॉम्प से जिस मैला ने सवाल पूछा उसका नाम था मारिया बोतिना रूस में हथियार रखने के अधिकार की वकालत करने वाली मारिया बोतिना चार साल से अमेरिका में सक्रिय थी अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी भी गन कल्चर के सपोर्ट में थी इसलिए मारिया बहुत आसानी से रिपब्लिकन पार्टी के बड़े नेताओं के बीच उठने बैठने लगी वो खुद को रूस का प्रतिनिधी बताती थी पंद्रह जुलाई दोहजार अठारा वाशिंग्टन डी सी अमेरिका रिपब्लिकन पार्टी की चहेती बन चुकी मारिया बोतिना को अमेरिकी जाच एजंसी एफबी आई ने गिरफ्तार कर लिया मारिया पर आरोप लगा कि वो रूस की जासू से इस आरोप को ना तो मारिया ने कबूल किया और ना ही रूस की सरकार लेकिन फबी आई के पास पुखता सबूत थे कि मारिया प्टिना रूस के असरतार नेता और प्टिन के करीबी अलेख्जेंडर तॉर्शिन के लिये काम करती है शुरुवात में जासूसी के आरोपों से इंकार करती रही मारिया बोतिना ने ट्राइल के दौरान मान लिया कि उसने रिपब्लिकन पार्टी के नेताओं को जहासे में लेने की कोशिश की उसे 18 महीने कैद की सजा सुनाई गई मारिया बोतिना के ट्राइल के दौरान रूस की सरकार के रवये पर हैरानी हुई रूस ने उसे अपना जासूस नहीं माना जो स्वभाविक था क्योंकि कोई भी देश ऐसा ही करता लेकिन मारिया को बेगुना रूसी नागरिक बताने के बाद भी रूस ने उसे कोई कानूनी म मदद मुहया नहीं कराएं अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस तक का इंतजाम रूस की सरकार या दूतावास ने नहीं किया 26 अक्टूबर 2019 मॉस्को रूस सजा पूरी होने के बाद मारिया बुतिना जब अमेरिका से मॉस्को पहुँची तो रूस के विदेश मंत्राले ने उसे हाथो हाथ लिया मारिया का स्वागत किसी नाईका की तरह हुए मारिया बुतिना को रूस में बड़ा इनाम भी मिला साल 2021 में वो राष्टपते पुतिन की पार्टी से सांसत चुनली गई इस दौरान एक बात सबको खटकती रही कि अमेरिका में मारिया का केस लड़ने के लिए वकील की फीस किसने चुकाई अपनी रहाई के बाद अमेरिका के एक न्यूस चैनल को दिये इंटरव्यू में मारिया कबूल कर चुकी थी कि उन्होंने अमेरिका में रहते हुए रूस के एक रसूखदार नेता से मेसेच के जरीए संपर्क साधा था तो क्या पोतिन की तीम के प्रभावशाली सदस्य ने मारिया के मदद की थी? मारिया ने इस सवाल का सीधा जवाब नहीं दिया जिस शक्स को मारिया ने मेसेच भेजे थे उसका नाम भी नहीं बताया लेकिन अमेरिया के वकील की फीस चुकाने वाले का नाम तब तक सामने आ चुका था ये नाम था उतिन के बेहत करीबी येवकेणी प्रिगोजिन का मारिया बोटिना का केस लड़ने के लिए प्रिगोजिन ने करीब 50 लाख रूबल दिये थे क्यों और किस हैस्यत से इसका सीधा जवाब ये मिला कि प्रिगोजिन ने एक रूसी नागरे के मदद करने के लिए उद्योगपती की हैसियत से ऐसा किया लेकिन पश्चिमी देशों की खुफिय एजेंसियों और मीडिया को इस पर यकी नहीं हुआ वो मान चुके थे कि प्रिगोजिन वास्तव में पोतिन की परचाई है वो पोतिन की मर्जी के बिना कुछ नहीं करता दावा किया गया कि जिन मामलों में रूस की सरकार या राष्टपती पोतिन खुल कर सामने नहीं आ सकते या फिर जवाबते ही नहीं लेना चाहते वहाँ प्रिगोश्जिन को आगे किया जाता है मारिया बुतिना की मदद के लिए प्रिगोश्जिन को आगे करने की वज़े भी यही मानी गई कि अगर रूस खोद ऐसी कोशिश करता तो इस पर आरोप लगता कि उसने अमेरिका में अपनी जासूस भेजा था जादतर लोगों ने रूस के वागनर गृप का नाम पिछले साल यूकरेन युद के बाद ही सुना लेकिन पुतिन के शेफ यानी रसोये के नाम से मशूर प्रिगोजन बीते 9 साल से अमेरिका और यूरोप की खुफिया एजिंसियों को खटक रहा था सीरिया से लेकर सेंटरल अफ्रीकन रिपबलिक और सुदान तक जहां भी ग्रे युद छिडा वहां पहले रूस ने डिफेंस डील की और पीछे से वागनर के लड़ा के जाधम के रूस के साथ दूसरे देशों के सुरक्षा समझाते में वागनर ग्रूप का रूल क्या था इसके लिए वागनर ग्रूप ने कितनी कीमत वसूली देखें हमारी टेली सीरीज का ये खास एपिसोड धन्दा बलड ऑन ट्रेट पचीस अक्टूबर दोहजार सोला पांगी सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक छे दशक से जारी ग्रे युद्ध में सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक खंड़हर हो चुका था इस मध्य अफ्रीकी देश के हर कोने में वित्रोही कुटों की बंदू के गरज रही थी यूरोपिय देशों की सेना सभाल रही थी लेकिन उस दिन फ्रांस ने भी हार माली सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक से फ्रांस की सेना वापस लोटने लगी इसके बाद यहां एंट्री हुई रूस की रूस का दावा था कि उसकी फॉज सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक की सेना को ट्रेनिंग देगी बस और कुछ नहीं लेकिन जल्दी वहां रूस की शैडो आर्मी वैगनार के लड़ाकों की एंट्री हो गई 20 जन्वरी 2018 बांगी सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक में वैगनार की मौजूद्गी के खबर पहली बार दुनिया के सामने आए सितंबर 2018 में युक्रेन के होफिय एजेंसी ने सेंट्रल आफरिकन रिपब्लिक में प्रिगोजिन के एक नए तिलिस्म का खुलासा किया एजेंसी ने बताया कि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लगभग एक हजार फाइटर्स तैना थे लेकिन ये कॉंट्राक्ट उन्हें नहीं मिला है बलकि सेंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक ने M. Finance, LLC Security Service नाम की रूसी कमपनी को दिया है सेंट्र पीटर्स बर्ग में रेजिस्टर्ड इस कमपनी का मालिक येवगनी प्रिगोजिन ही है उसकी ये कमपनी खनन का काम करती है इस खुलासी के बाद लोगों को समझ में आया कि सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक में वैगनार ग्रुप के लड़ा के जंग इसलिए लड़ रहे हैं ताकि प्रिगोजिन वहां की हीरा और सोनी की खदानों पर कबजा कर सके इस बधाल अफ्रीकी देश में हीरे की खदानों की भरमार है वहां ग्रेह युद्ध की बड़ी वज़े भी यही है जिसे शांत करने के नाम पर वैगनार ग्रुप ने सिंट्रल आफ्रिकन रिपब्लिक की सबसे बड़ी हीरा कमपनी दायम विले पर बोरी तरह कबजा कर ल ग्रेह युद्ध में जुलस रहे सुडान के ततकालीन तानाशा ओमर अलबशीर ने रूस के राष्टपती पुतिन से रूसी सेना भेजने की गोहार लगाई थी रूस की सेना सुडान पहुँची लेकिन अकेले नहीं रूस के ही पूर्व खोफिया अधिकारी इगोर्स ट्रेलकोव ने खुला सा किया कि सुडान में विद्रोहियों से निपटने का ठेका प्रिगोजिन के वैगनार ग्रुप को ट्रांस्वर कर दिया गया है जल्दी सुडान में भी वैगनार ग्रुप के नाम पर भवाल शुरू हो गया लोग सडकों पर उतर आए जनवरी 2019 में ताना शाब बशीर के खिलाफ सुडान में विद्रोह हुआ तो वैगनार ग्रुप ने पाला बदल लिया वैगनार के लड़ाकों ने सुडान की सेना के साथ मिलकर बशीर का तख्ता पलट करवा दिया यहां भी वैगनार ग्रुप के नजर सुडान के सोने की खदानों और तेल के कुऊओं पर थी सुडान के बंदर गाहों को तो रूस की सेना ने खोले आम लीस पर ले ही रखा था अप्रेल दोहजार तेइस खार्तूम सुडान सुडान में इस बार अजीबो गरीब सिवल बॉर छड़ गई वहां सेना के खिलाब सुडान की पैरा मिलिटरी फोर्स रस यानी रैपिद सपोर्ट फोर्स ने विद्रोह कर दिया इस बार भी असल खिलाडी ब्रिगोजिन का वैगनर ग्रुफी था दावा किया जाता है कि सुडान में सेना और आरेसिफ का जगड़ा सोनी की कमाई के बठवारे की वज़े से हुआ साल 2022 में सुडान ने 120 अरब डॉलर का सोना बेचा था जिसकी बड़ी खेव रूस ने खरीदी थी आरोप है कि उस रकम में हिस्सेदारी को लेकर सुडान की सेना के खिलाब आरेसिफ के असंतोष को वैगनार ग्रुप नहीं हवा दी और अब वैगनार ग्रुप वहां आरेसिफ के साथ है सवाल ये है कि जब रूस की सरकार सीरिया, सुडान और सेंट्रल आफ्रिकन रेपब्लिक के साथ सीधे डील कर रही है तो सौदा प्रिगुजिन की कमपनियों के नाम पर क्यों? जानकार मानते हैं कि इन देशों में रूस की सेना जमीन पर जंग नहीं लड़ रही ये ठेका वैगनार ग्रुप के लड़ाकों को दिया गया है वज़े ये है कि अगर जंग रूस के सैनिक लड़ेंगे, तो उनके हर आक्शन की जबाबते ही रूस की सरकार की होगी लेकिन वैगनार के लड़ाके अगर मरते हैं या लोगों को मारते ही तो दोनों ही सूरत में रूस को कहीं भी कड़ घरे में नहीं खड़ा किया जा सकता पश्मी देशों की मीडिया प्रिगोजन को राश्रपती पुतिन का शेफ कहती है क्या कोई खानसामा इतना शक्तिशाली हो सकता है कि वो राश्रपती पुतिन को चुनौती देने लगे ये बात किसी के गले नहीं उतर रही सोवेत रूस के दौर में प्रिगोजन मामूली चोड था बालिग होते ही उसे चोड़ी के आरोप में जेल की सजा हो गई जेल से रिया होने के चार साल बाद वो सेंट पीटर्सबर्ग का करोड़पती कारोबारी बना तो इसके पीछे भी पुतिन की ही महरबानी थी फिर प्रिगोजन को इतनी हिम्मत कहां से मिली कि वो रूस की सेना से टकराने निकल पड़ा इसी रहस्य पर देखिए टेली सीरीज का एपिसोड ताकत दा मिलीशिया माइट 21 मई 2003 मॉस्को रूस अमेरिका की ततकालीन राष्टपती जॉर्ज डबल्यू बुश का विमान मॉस्को में लैंड हुआ लेकिन राष्टपती बुश की रूस यात्रा की मंजिल मॉस्को नहीं थी रूस में राष्टपती व्लादिमेर पोतिन का ये पहला कार्यकाल था जो अमेरिका की राष्टपती को रूस की चका चौन्द दिखाने का प्लैन बना चुके थे राश्टरपती पुतिन और बुष की शिकर बैथक रूस के सबसे खूब सूरत शहर सेंट पीटर्सबरग में हुई जहां पुतिन ने अमेरिकी राश्टरपती की खातरदारी में कोई कसर नहीं छोड़ी राच काने के साथ ही सेंट पीटर्सबर्ग में राश्टपती बुश के लिए पुतिन ने खाने का भी खास इंतजाम किया था उनका डिनर सेंट पीटर्सबर्ग के सबसे मशूर तैरते रेस्टरान में हुआ जहां राश्टपती बुश और पुतिन को खाना परोसने के लिए रेस्टोरेंट का मालिक खुद मौजूद था नाम था येवगेनी प्रिगोजिन इसके बाद तो सिलसिला ही शुरू हो गया राश्टपती पुतिन अपने हर खास महमान को सेंट पीटर्सबर्ग में प्रिगोजिन के रेस्टोरेंट का ही खाना चखाते रहे दुनिया के बाकी देशों के लिए इसमें खटकने वाली कोई बात नहीं थी जबकि रूस के लोगों ने इसे पुतिन और प्रिगोजिन के पुराने रिष्टों का नमूना माना जिसकी शुरुआत सेंट पीटर्सबर्ग में ही हुई थी 1993 में प्रिगोजिन ने अपने स्कूल के दोस्त के साथ मिलकर सेंट पीटर्सबर्ग का पहला कसीनो खोला विदेशी निवेश जुटाने की थी कसीनो भी विदेशी परेटकों और निवेशकों को लुभाने का जरिया था इसलिए कसीनो खोलने के लिए प्रिगोजिन को पुतिन के पास जाना पड़ा दोनों की पहली मुलाकात इसी सिलसले में हुई प्रिगोजिन का कसीनो बहुत दिन नहीं चला 1995 में उसने एक बिजनेसमैन की मदद से सेंट पीटर्सबर्ग में एक पुराने जहास पर तैरता हुआ रेस्टोरेंट खोला पुतिन के साथ उसकी दोस्ती जारी रही रूस का राश्टपती बनने के बाद पुतिन ने प्रिगोजिन के इस रेस्टोरेंट को अपने तरीके से प्रमोट करना शुरू किया साल 2001 में पुतिन फ्रांस के तद्कालीन राश्टपती जैक शिराक को प्रिगोजन के तैरते रेस्टोरेंट में डिनर के लिए ले कर गए प्रिगोजन की गद्दारी के बाद राश्टपती पुतिन ने उसे माफी दे कर बेलरूस भेश दिया उन्होंने वैगनर ग्रूप को ओफर किया था कि प्रिगोजन की प्राइवेट आर्मी रूस की सेना के साथ कॉन्ट्राक्ट साइन कर सकती है लेकिन खबर है कि वैगनर ग्रूप ने ये पेशकश ठुकरा दी अब बेलरूस में ही प्रिगोजन के वैगनर गुरूप का कैम्प है जहां राश्रपती पुतिन रूस के परमाणू हतियारों की तैनाती कर चुके हैं वैगनर गुरूप के लड़ाके अपने दुसाहस की नुमाईश कर ही चुके हैं अगर बेलरूस में परमाणू हतियार वागनर लडाकों के हाथ लग गए तो होगा क्या अमेरिका और नेटों के होश उड़ा देने वाले इस सवाल का जबाब देखिए हमारी टेली सीरीज का ये एपिसोड खौफ रेमोस ओफ टेरर 25 मार्च 2013 क्रेमलिन मॉस्को रूस युक्रेन वार के तेरा महिने बाद जिस वक्त रूस के राष्टपते पोतिन बेलारूस में परमाणू हतियारों की तैनाती का एलान करके नया फ्रंट खुर रहे थे उसी दोरान युक्रेन में जंग लड़ रहे वैगनार ग्रूप के चीफ प्रिगोजिन ने रूस के रक्षा मंत्री सरगई शोईगू और चीफ ऑफ जनरल स्टाफ वैलरी गेरोसिमोग के खिलाफ मोर्चा खोल चुके थे प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप के फाइटर्स हीरो थे जिन्होंने पाखमत को युक्रेन से चीन लिया था प्रिगोजिन वीडियो जारी करके रूस के रक्षा मंत्री और आर्मी चीफ को गालियां दे रहे थे इस पर राष्टपते पोतिन की चुक्पी हैरान करने वाली थी ये रहसिय आज भी अनसुलजा ही है कि पोतिन उस वक्ट प्रिगोजिन को नजर अंदास कर रहे थे या फिर उनका मौन समर्थन वैगनार ग्रूप के साथ था प्रिगोजिन के जुबान आग उगलती रहे और फिर वो दिन भी आया जब वैगनार ग्रूप के फाइटर्स के हथियार रूस की सेना के खिलाफी आग उगलने लगे प्रिगोजिन के विद्रोफ की टाइमिंग पर जरा गौर कीचिए प्रिगोजिन के प्रिगोजिन ने विद्रोफ किया खुद पुतिन इसे गत्तारी बता रहे थी उन्होंने विद्रोफ को पूरी तरह को चलने का एलान भी किया लेकिन कुछी घंटे बात तस्वीर बदल थे प्रिगोजिन ने प्रिगोजिन को माफ करके उसे बेलरूस भेज दिया जहां उन्होंने एक हफते पहले रूस के परमाडू हथियार भेजे थे रूसी सेना के खिलाव विद्रोफ करके प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो होतिन के भी कंट्रोल से बाहर है ऐसे में अगर बेलरूस में तैनार रूस के परमाडू हथियार प्रिगोजिन के हाथ आ गए तो क्या होगा ये सोच कर ही पश्चिम के देशों के भोश उड़े हुए है अगर परमाडू हथियार ना भी मिले तो प्रिगोजिन और वैगनार ग्रूप युक्रेन में परमाडू तबाही पैदा कर सकते हैं बेलरूस की राजधानी मिंस्क के बाहरे इलाके में वैगनार ग्रूप को शरन दी गई है वहाँ से चेर्णोबिल की दूरी लगभग 400 किलोमीटर है चेर्णोबिल में परमाडू कचरे का भंडार है जिसमें अगर आग लगी तो रेडियेशन से विनाश तए है नमस्कार मैं हूँ प्रीती रगुनंदन पिछले हफते रूस में एक सरशस्त्र विद्रो हुआ जिससे दुनिया भर में संसनी मच गई रूस के राश्रपती पुतिन को उसी वागनर ग्रूप के माले के वेगनी प्रीगोजन ने चुनौती दी जिसे खुद पुतिन ने पैदा किया सवाल बहुत से हैं क्या प्रीगोजन पुतिन के लिए भसमा सुर बन गया या फिर प्रीगोजन रूस की सत्ता पर पुतिन की मजबूत पकड़ बनाए रखने का सबसे बड़ा मोहरा है जिसके जरिये पुतिन कोई बड़ा गेम खेल रहे हैं लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि प्रिगोजिन असल में क्या है इन्ही सवालों का जवाब आपको मिलेगा हमारी स्पेशल टेली सिरीज वेताल दार्क इविल में जिसके पहले एपिसोड में देखिए रूस के प्रिगोजिन के विद्रो का सच छलावा दैलीजुरी बॉन्ड 13 दिसंबर 2016 मॉस्को रूस मॉस्को की सलकों पर हजारों की भीड उम्री थी रूस की राजनीती में लातिबिर पोतिन के तब तबे को चनौती देने के लिए विपक्ष के सबसे बड़े नेता एलक्सी नवलेनी खुलकर सामने आ चुके थे नवलेनी पहले भी ऐसी कोशिश कर चुके थे और बदले में कई पार जेल की हवा भी खा चुके थे लेकिन इस बार उन्हें लगा कि रूस में हवा का रुख पतिन के खिलाफ है लहाजा नवलेनी ने एलान कर दिया कि वो 2018 के चुनाव में रूस के राश्ट्रपती पत के उम्मीद्वार होंगे मॉस्को से करीब 3000 किलोमीटर दूर बारनॉल शेहर में एलेक्सी नवलेनी उस दिन सुबा अपने दफ्तर से बाहर निकले वो आसपास के लोगों से मिलकर राश्ट्रपती चुनाव में समर्धन जुटा रहे थे तभी एक शक्स उनके चेहरे पर गेहरे हरे रंग का लिक्विट फेंक कर भागा ये लिक्विड ब्रिलियंट ग्रीन दाय था जिसे रूस में जैलेंका कहा जाता है इसका इस्तमाल नवजात शिश्वों के गर्भ नाल का जख्म भरने के लिए किया जाता है लेकिन नवालेनी पर फेंके गए जैलेंका में शायद कोई दूसरा केमिकल भी मिलाया गया था जिसकी वज़े से उनकी दाई आँख की रोशनी खत्म हो गए नवालेनी और उनके समर्थकों का आरोप था कि ये हमला पुतिन ने करवाया है अलकि इसके बाद भी नवालेनी का पुलिटिकल एक्टिविजम बंद नहीं हुआ वो पुतिन की सत्ता के लिए चुनौती बंते जा रहे थे उन्हें ना तो राश्ट्रपती चुनाव लड़ने दिया गया ना ही मौसकों के मेर का चुनाव लड़ता है नवालेनी ने इसके बाद उस जन्मत संग्रह का विरोध करने की गुस्ताखी की जिसके जरिये राश्ट्रपती पद पर पुतिन के ता उम्र काबिज होने का रास्ता खुला नवालेनी यहां भी पुतिन से हार गए लेकिन पुतिन ने उन्हें माफ नहीं किया नवालेनी उस दिन रूस के टॉम्सक शहर से मॉस्को के लिए हवाई जहाज में सवार हुए उन्होंने विमान में पानी पिया और थोड़ी देर बाद नवालेनी की हालत नाजुक थी ओम्सक शहर में विमान की एमजेंसी लैंडिंग हुई तब तक नवालेनी कोमा में जा चुके थे दो दिन बाद उन्हें जर्मोनी के एक अस्पताल में भरती कराया गया उनके खून की जाच पाँच अलग-अलग लैब में हुई और सभी के रिपोर्ट यही थी कि नवालेनी पर नोवी चौक नाम के नर्फ एजेंट से हमला हुआ था एक महीने बाद मौत के मुझ से निकले नवालेनी 17 जन्वरी 2021 को रूस लोटे लेकिन उन्हें एरपोर्ट पर ही गिरफ्तार कर लिया कि नवालेनी अब भी जेल में है और उन पर इतने केस हैं कि जेल से बाहर निकलना नाममकिन है नवालेनी के साथ जो सलूक हुआ वो रूस में हर आदमी के लिए चेतावनी थी कि जो भी पुतिन के लिए चुनौती पेश करेगा उसकी जंदगी मौत से भी पत्तर हो जाएगी लेकिन रूस में सत्ता का ये नियम 22 साल बाद ही बदल गे 24 जून 2023 रोस्तोव रूस समय तड़के तीन बजे विद्रोग पूरे रूस में यही शब्द गूजा था जब लोगों ने मौसको से लगभग 1100 किलोमीटर दूर रोस्तोव शहर में बखतर बन गारियों में वैगनार ग्रुप के हत्यार बन लड़ाकों को देखा युक्रेन के लुहांस्क में रूस की तरफ से लड़ रहे वैगनार ग्रुप के फाइटर जंग के मैदान से मौसको की ओर कूच कर गए थे उन्होंने रूस के रक्षा मंत्री के खिला जंग का ऐलान कर दिया था उनके तेवर देखकर रूस तोव में किसी की हिम्मत नहीं हुई जो उन्हें रोकने की कोशिश करें रूस तोव ने वैगनार के सामने समर्पन कर दिया रूस तोव के बाद वैगनार ग्रुप के फाइटर्स मौसको की ओर रवाना हुए उन्होंने रूस की सेना की वार्णिंग को नजर अंदास कर दिया रूस में सौर साल की ये सबसे बड़ी बगावत थी राश्टपती पोतिन को सीधी चुनौती ये गद्दारी किसी और ने नहीं की पोतिन को ये चुनौती उस येवगेनी प्रिगोजिन ने दी थी जिससे पोतिन का बेहत विश्वास पात्र माना जाता है